Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, स्वागत है इस वीडियो में। आज मैं बताऊंगा कि Indian coastguard ने अपना एक न्यू नोटिफिकेशन जारी कर दिया है एडिशनल डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, ठीक है। यदि आप नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, इसी प्रकार से इस चैनल पर आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, ठीक है। तो क्या नोटिफिकेशन जारी किया है उसके बारे में पूरा मैं डिस्कस करूँगा आपके साथ में। इन्होंने बोला है कि important instruction regarding uploading of additional document to facility downloading of e admit card for stage second के लिए, ठीक है। स्टेज सेकंड, स्टेज सेकंड के लिए जो हम लोगों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं उसके लिए उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं, ठीक है। क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि इसमें बोला है कि the compen competent authority has approved uploading of old expired certificate. उन्होंने बोला है कि जो पुराने हम लोगों के जो समाप्त कागज़ हो गए हैं, ठीक है, सर्टिफिकेट जो समाप्त हो गए हैं, जो रिजेक्ट हो गए हैं, उन्हें उन्होंने अप्रूवल दे दिया है, मतलब उन्होंने स्वीकार कर लिया है। और उन्होंने बोला है कि कि और उन्होंने बोला है कि डॉक्यूमेंट जो हैं जो एक्सपायर हो गए हैं उन्हें भी शामिल कर, कर लिया गया है उसमें। और लेकिन जब आप फेज़ थर्ड के लिए जाएंगे, स्टेज थर्ड के लिए जाएंगे, उन्होंने उन्होंने बोला है कि आप लोगों को दोनों, मतलब जो रिजेक्ट हुए हैं, मतलब जो ओल्ड हैं उन्हें भी दिखाना पड़ेगा और जो न्यू है आपके पास उन्हें भी दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है कि क्या नोटिफिकेशन जारी हुआ, उन्होंने कुछ बदलाव नहीं किया, उन्होंने सिर्फ आप लोगों के लिए ही कुछ अच्छा नोटिफिकेशन में बदला है, ठीक है। क्या बोला है कि उन्होंने ए ऑप्शन में बोला है कि the candidate are to mandatory produce renewed certificate E W S, S T, S C, O B C with validity at least. अब उन्होंने बोला है कि जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे सेकंड थर्ड के लिए और उनके जो कागज़ होंगे, मतलब जो सर्टिफिकेट होंगे वो इकतीस अक्टूबर 2021 तक, ठीक, इकतीस अक्टूबर 2021 से इक्कीस तक वैलिडिटी होनी चाहिए उन कागज़ों की, दो हज़ार इकतीस अक्टूबर 2021 तक वैलिडिटी होनी चाहिए, ये उन्होंने बोला है ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। अब बात आती है ऑप्शन नंबर बी की, तो उन्होंने ऑप्शन नंबर बी में बोला है कि the candidate will have to produce both original expire and renewed renewed certificate at stage second के लिए। उन्होंने बोला है कि द कैंडिडेट, उन्होंने बोला है कि जो कैंडिडेट हैं उनके जो दोनों एक्सपायर और रिन्यू दोनों, मतलब जो नए और पुराने दोनों सर्टिफिकेट हैं, उन्होंने उन्होंने बोला है कि आपको साथ में ले जाना है जब आप सेकंड स्टेज थर्ड के लिए जाएंगे, ठीक है। जहाँ कहाँ पर जाएंगे, I N S Chilka में। तो यहाँ पे कोई घबराने की बात नहीं है, आपके लिए उन्होंने बहुत कुछ रिलैक्सेशन दे दिया है। इसमें उन्होंने बोला है कि पुराने जो आपका रिजेक्ट हो गया है उसे भी लेके जाना है और जो नया वाला है उसे भी आपको साथ में लेके जाना है, जिससे वहाँ पे आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और उन्होंने सी ऑप्शन में क्या बोला है कि the issue date of the old expiry certificate E W S S C S T. उन्होंने बोला है कि पुराने समाप्त प्रमाण पत्र ई डब्ल्यू एस के लिए, एस टी के लिए, एस सी के लिए और ओ बी सी के लिए जो जारी करने की तारीख है और जारी करने की तारीख है वो आपकी ऑनलाइन आवेदन की तारीख या उससे पहले होना चाहिए, ठीक है। ऑनलाइन जब हमने हम लोगों ने जब ऑनलाइन फॉर्म किया था उससे पहले आपका जो है उसकी वैलिडिटी समाप्त होने की वैलिडिटी जो है उससे पहले होनी चाहिए। और उन्होंने लास्ट में नोट में क्या बोला है, ये बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बोला है कि failure to comply the above instruction will lead to cancellation of candidate. उन्होंने बोला है कि उपरोक्त निर्देश का पालन करने में विफलता के कारण उम्मीदवारी को आपकी जो जो कैंडिडेशन कैंडिडेट है उनकी जो उम्मीदवारी है उसे रद्द कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स कुछ नहीं है उसमें आपके लिए ही उन्होंने बहुत कुछ रिलैक्सेशन दे दिया। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आई वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा और आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि नया नोटिफिकेशन सबसे पहले इस चैनल पर आपको मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।